आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question says that state various sources of long term fund. So long term fund के विभिन्न सोर्सेज क्या हैं उनको हमें क्या करना है यहाँ पे बताना है। सो, अब हम देखते हैं इसका answer. So the various sources of long term funds are. So long term funds के जो विभिन्न सोर्सेज हैं वो इस प्रकार हैं। सो, जो पहला सोर्स है वो है शेयर्स। सो शेयर्स क्या होते हैं? So shares are the company owned capital. जिस कैपिटल को क्या करती है, जिस कैपिटल को कंपनी ओन्ड करती है, मींस कंपनी की खुद की कैपिटल या जिस कैपिटल की कंपनी क्या होती है, खुद मालिक होती है, उनको हम बोलते हैं, हम उनको हम शेयर्स बोलते हैं। सो ये है लॉन्ग टर्म फंड के लिए पहला सोर्स कि जो खुद का कैपिटल है उसके द्वारा क्या कर सकते हैं, उसके द्वारा यहाँ पे हम फंडिंग कर सकते हैं। सो ये है पहला सोर्स। नाउ सेकंड सोर्स, जो दूसरा सोर्स है लॉन्ग टर्म फंड्स का वो है डिबेंचर्स। सो डिबेंचर्स क्या होते हैं? So debentures are the borrowed capital of the company. So जिस कैपिटल को क्या करती है, जिस कैपिटल को कंपनी बोरोड करती है, डेट मींस दूसरों से उधार लेती है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम डिबेंचर्स बोलते हैं। सो ये है वो दूसरा सोर्स जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, जिसके द्वारा हम लॉन्ग टर्म फंडिंग करते हैं। सो ये है दूसरा source. Now third source, so जो तीसरा सोर्स है वो है loans from financial institutions.
So long term fund का जो तीसरा सोर्स है वो है loans from financial institution. So जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है उनसे क्या करना, उनसे लोन ले लेना। सो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कौन से होते हैं? सो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हो गए लाइक कॉमर्शियल बैंक हो गए, इन्वेस्टमेंट्स बैंक हो गए। सो यहां से क्या करते हैं, यहां से जब हम लोन लेते हैं सो ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है यहां पे long-term fund का तीसरा सोर्स। सो यहां से भी क्या कर सकते हैं, यहां से भी हम फंडिंग कर सकते हैं। सो ये है तीसरा सोर्स। नाउ चौथा सोर्स, सो जो यहां पे फोर्थ सोर्स है वो है रिटेन्ड अर्निंग्स। सो ये है चौथा सोर्स जिसको हम बोलते हैं retained earning. So retained earning में क्या होता है? सो जब कंपनी क्या होती है, जब कंपनी को प्रॉफिट्स मिलते हैं या फिर जब कंपनी क्या करती है, जब प्रॉफिट्स अर्न करती है तो उसके पास फिर दो तरीके होते हैं उन प्रॉफिट्स को इस्तेमाल करने का। या तो वो क्या कर सकती है, या तो वो डिविडेंड के रूप में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है, या फिर यहां पे क्या कर सकती है, यहां या फिर उसमें से कुछ हिस्से को जो प्रॉफिट अर्न किया है उसमें से कुछ हिस्सा क्या कर सकती है, अपने पास रख सकती है, जिसका यूज वो कर, बाद में कब कर सकती है, जिसका यूज वो बाद में फंडिंग के लिए कर सकती है। सो जो जिस हिस्से को कंपनी अपने पास रखती है उसको हम बोलते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स। सो ये वो दूसरा, ये, ये वो चौथा सोर्स है जिसके द्वारा कंपनी क्या करती है, कंपनी यहां पे long-term फंडिंग करती है। सो long-term funds का ये कैसा है, ये चौथा सोर्स है। सो यहां पे हमसे वेरियस सोर्स पूछे गए थे long-term funds के, तो हमने वो वेरियस सोर्स यहां पे देख लिए हैं। So this is the answer of the given question.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।